हमीरपुर पेड़ पर चढ़कर पत्ते काटते समय बारह वर्षीय मासूम करंट की चपेट में आया। करंट लगने से हुई मासूम की दर्दनाक मौत। जिसने भी देखा ये मंजर देखकर नहीं रोक पाया अपने आंसू। बारह वर्षीय मासूम की मौत से परिवार में टूटा दुखों का पहाड़। मामला जनपद हमीरपुर के थाना राठ के अंतर्गत आने वाले ग्राम मवई का है, जहां पर एक मासूम की करंट लगने से दर्दनाक मौत हो गई। बताया जा रहा है कि मृतक पेड़ पर चढ़कर पत्ते काट रहा था, तभी हाथ में मौजूद हंसिया ग्यारह हजार हाई टेंशन की लाइन से टच हो गया, जिससे मासूम की मौके पर ही मौत हो गई और मासूम पेड़ पर ही लटक गया। जब ग्रामीणों ने यह मंजर देखा तो अफरा तफरी का माहौल पैदा हो गया। लोगों में चीख पुकार शुरू हो गई। वहीं ग्रामीणों की मदद से मासूम के शव को बामुश्किल पेड़ से नीचे उतारा जा सका। मृतक का नाम सर्वेश कुशवाहा पुत्र दिनेश कुशवाहा बताया जा रहा। आपको बता दें, जिसने भी ये मंजर देखा वे अपने आंसू नहीं रोक पाया। सूचना पाकर मौके पर पहुंची कोतवाली पुलिस ने सबका पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया।
क्या नाम है आपका और क्या घटना हो गई है जो आप यहाँ पर पोस्टमार्टम हाउस में मौजूद हो?
मेरा नाम दिनेश है, मैं वहीं का रहने वाला हूँ। और ये बकरी के लिए पत्ती गिरा रहा था ग्यारह हज़ार वोल्ट में, मतलब चिपक गया, बांस ले था लग्गी लग्गी से गिरा रहा था वो पत्ती, वो बांस झुल गया नीचे के लिए, तो वो तार में टच हो गया, पूरे में करंट आ गया, वहीं पर विस्फोट हो गया। तो
अच्छा, तो क्या इसकी सूचना आपने थाने में दी थी?
हाँ जी।
तो जो बॉडी I D भी ले लो साथ में, तुम I D नहीं लगाना तुम्हें। सर क्या नाम है आपका और ये जो ग्राम में मवई में घटना हुई है, इस संबंध में आप क्या कहना चाहते हैं?
प्रेमराज सिंह राजपूत हूँ, पूर्व प्रधान, ग्राम मेरा मवई है। घटना कल चार बजे लगभग की है और छात्र जो है, छात्र था ये लड़का, जो घटना हो गई है हाई टेंशन लाइन से। और स्कूल की छुट्टी के बाद अब चूंकि गांव में रहने के कारण बकरी अकरी होती है, इसलिए उनके लिए पत्ती काटने काट रहा था बालक पेड़ पे चढ़ के, और बांस लिए था, उसमें हंसिया बंधा हुआ था और वो टच हो गया उसके बिजली के तारों से, और ग्यारह हजार की लाइन थी। और
सर जैसे कि आप पूर्व प्रधान भी रह चुके हो, जनप्रतिनिधि है, इस संबंध में गरीब सुन रहे कि गरीब परिवार है, उनके बच्चे की मृत्यु हुई है, इस संबंध में क्या कहना चाहिए, क्या सहायता आप इनको दिलवाने की कोशिश कर रहे हैं सरकार द्वारा?
जी हम ये कहना चाहते हैं कि एक तो पहली बात छात्र था।